Hello Friends, दोस्तों रियलमी की तरफ से दो फ़ोन लॉन्च हुए थे। एक था Realme Narzo 20 Pro जो कि अभी लॉन्च हुआ है और एक और Realme 7 लॉन्च हुआ था। इसकी इसी के साथ साथ एक Realme 7 Pro लॉन्च हुआ था, उसकी हम बात नहीं करेंगे। यहाँ पे हम Comparison करने वाले हैं Realme Narzo 20 Pro और Realme 7 का। दोस्तों ये दोनों फ़ोन एक ही प्राइस रेट पे लॉन्च हुए और हाल ही में लॉन्च हुए हैं। तो दोस्तों अगर आप लोगों को कोई कन्फ्यूजन है कि इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन आपके लिए एकदम बेस्ट रहेगा, तो दोस्तों आप एकदम सही वीडियो में आए। इस वीडियो को देखने के बाद आपका सारा का सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों मैं हूँ समीर, आप देख रहे हैं Technology Secrets, बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये जो दोनों दोनों फोन आपको फ्लिपकार्ट पे देखने को मिल जाएंगे और दोस्तों इनके वेरिएंट और रेट में आपको दोनों के दोनों में आपको दो वेरिएंट देखने को मिल जाएंगे। एक है six G B RAM sixty four G B internal वाला और एक है eight G B RAM one twenty eight G B internal वाला। दोनों के प्राइस रेट एकदम सेम टू सेम है, एक है पंद्रह हज़ार के आसपास और एक है सत्रह हज़ार के आसपास। बाकी आपका अगर कलर्स की बात करें तो आपको दोनों में दो दो कलर दिखाई पड़ जाएंगे। जो नार्जो जो है उसमें आपको ब्लैक निंजा और वा, और वाइट नाइट आपको दिखाई पड़ जाएगा, कलर काफ़ी अच्छे हैं। और यहाँ पे वही जगह आपको Realme 7 में मिस्ट ब्लू और मिस्ट वाइट आपको देखने को मिल जाएगा। स्टोरेज टाइप की बात करें तो आपको UFS 2.1 दोनों में देखने को मिल जाएगी, काफ़ी लेटेस्ट है, फास्ट है। तो दोस्तों आपको इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। बाकी अगर कुछ इन द बॉक्स की बात करें तो आपको दोनों में बैक कवर मिल जाता है। आपको ये जो Realme Narzo जो है इसमें आपको 65 वाट का चार्जर मिलेगा, वही जगह आपको Realme 7 में आपको सिर्फ 30 वाट का ही चार्जर मिलेगा। ईयरफोन्स आपको दोनों में नहीं मिलने वाले, बाकी स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको दोनों में मिल जाएगी। और दोस्तों आप बात करते हैं चलिए इसकी बैटरी की, तो आपको दोस्तों इसमें जो Realme Narzo जो है इसमें आपको चार हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी मिल जाएगी, वही जगह Realme 7 में आपको पाँच हज़ार एम एच की ही खाली बैटरी मिलेगी। तो हम ये देख पाए कि Realme 7 में आपको अच्छी बैटरी मिल रही है, तो आपका लंबा बैकअप भी आपको मिल जाएगा। बाकी इसमें ज़ीरो टू हंड्रेड परसेंट ये अड़तीस मिनट में ही चार्ज हो जाएगा और ये Realme 7 थोड़ा सा टाइम लेगा 52 मिनट्स में, लेकिन आपको बैकअप अच्छा देने वाला है। और दोस्तों अब चलिए बात कर लेते हैं इसके थिकनेस की और वेट की। तो दोस्तों आपको Realme Narzo और Realme 7 में दोनों में एक ही जैसा आपको थिकनेस मिल जाएगी 9.4 mm की। वही जगह आपको वेट जो है Realme Narzo का अच्छा मिलेगा, यानी कि 191 ग्राम है, काफ़ी हल्का फ़ोन आपको महसूस होगा। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इसके कैमरे की। तो आपको दोनों में ही क्वाड कैमरा सेटअप मिल जाएगा, कुछ इसी तरह इसमें सेटअप किया गया है कैमरे का। अब उस कुछ फीचर्स की बात करें तो आपको इसमें नार्जो में आपको 48 मेगापिक्सल का बैक कैमरा मिल रहा है, अपर्चर 1.8 है, 0.8 माइक्रोमीटर की फोकल लेंथ है और इसमें आपको कोई भी सोनी सेंसर नहीं मिलेगा। वही जगह आपको Realme 7 में आपको 64 मेगापिक्सल का कैमरा मिल रहा है, अपर्चर और फोकल लेंथ एकदम सेम टू सेम है, लेकिन आपको इसमें Sony I M X six eight two sensor भी मिल रहा है। तो दोस्तों आपका ये Realme 7 का कैमरा, बैक कैमरा बहुत अच्छा है Realme Narzo से आ, मुकाबले में। बाकी आपको 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा आपको दोनों में मिल जाता है, फोकल लेंथ दोनों की एकदम सेम टू सेम है और साथ ही साथ अपर्चर 2.3 आपको मिल जाता है और 119 डिग्री ये एरिया कवर कर सकता है, एकदम सेम टू सेम है। बाकी माइक्रो और डेप्थ सेंसर भी एकदम सेम टू सेम लगा दिए गए हैं। वही आपको दो दो मेगापिक्सल को मिल जाएगा, अपर्चर इसका 2.4 मिल जाएगा, 1.75 माइक्रोमीटर की फोकल लेंथ मिल जाएगी। और दोस्तों इसमें अच्छी बात यह है कि आप दोनों में फोर के वीडियो शूट कर सकते हैं, तो इसमें काफ़ी अच्छी बात है। अब चलिए बात कर लेते हैं कुछ कैमरे फीचर्स की। तो दोस्तों आपको कैमरे फीचर्स एक ही जैसे लगभग मिल जाएंगे। एच डी आर मोड मिल जाएगा, पोर्ट्रेट मोड मिल जाएगा, night mode, slow mode, bokeh mode, आप इसको आ, सब कुछ आपको मिल जाएगा। और साथ ही साथ Realme 7 में हमको यहाँ पे स्टैरी मोड मिल रहा है। ये स्टैरी मोड का जो मतलब होता है, जैसे कि आप जो आ, आसमान जो होता है रात के समय, आप उसमें जो तारे जो होते हैं उसकी भी फ़ोटो ये ले सकता है। वही जगह हमें Realme Narzo में हमें ये मोड देखने को नहीं मिलता है। तो ओवरऑल बात की जाए तो Realme 7 में ही कैमरा अच्छा दिया हुआ है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके सेल्फी की। तो आपको सेल्फी में आपको दोनों में सिंगल सेल्फी मिलेगी, साइड पंच होल टाइप मिलेगा, काफ़ी अच्छा लुक आ रहा है। बाकी कुछ फीचर्स के बारे में बात करें तो आपको दोनों में 16 मेगापिक्सल की सेल्फी मिल जाएगी। और ये जो Realme Narzo में आपको सोनी का सेंसर तो मिलता है, लेकिन इसमें कोई भी इसकी जो क्वालिटी है ये मेंशन नहीं थी। बाकी Realme 7 में आपको सोनी सेंसर मिलेगा, I M X four seven one sensor आपको मिल जाएगा। बाकी aperture F F two point one आपको मिल जाएगा दोनों में, और फोकल लेंथ एकदम सेम टू सेम है, वन पॉइंट जीरो माइक्रोमीटर है। बाकी फ्रंट कैमरे से आप वीडियो शूट फुल एच डी में कर पाएंगे, लेकिन आप फोर के पे वीडियो शूट नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों ये इसमें हो गया इसका फुल कैमरा रिव्यू। अब बात कर लेते हैं इसके डिस्प्ले की। तो आपको डिस्प्ले में दोनों को दोनों डिस्प्ले एकदम सेम टू सेम है, 6.5 इंच है, फुल एच डी प्लस है, सुपर एमोलेड डिस्प्ले आपको इसमें देखने को नहीं मिलेगा। रेजोल्यूशंस काफ़ी अच्छे हैं, two four zero zero into one zero eight zero pixels मिल जाएंगे, four zero five P P I density मिल जाएगी, काफ़ी अच्छी डेंसिटी दे रखी हुई है। इसमें आपको कलर और ग्राफिक्स के मामले में ये डिस्प्ले बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। बाकी अगर प्रोटेक्शन की बात करें, प्रोटेक्शन काफ़ी वीक दे रखी हुई है गोरिल्ला ग्लास थ्री की। बाकी नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट हमको दोनों में मिल जाता है और plus one twenty hertz touch sampling rate मिल जाता है। इससे आपका डिस्प्ले बहुत ही ज़्यादा स्मूथ वर्क करेगा, गेमिंग के टाइम और डे टू डे वर्क के टाइम आपका डिस्प्ले बहुत स्मूथ रहेगा। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो काफ़ी अच्छा है, नाइन्टी पॉइंट फाइव जीरो परसेंट है और फोर एट्टी निट्स की ब्राइटनेस है, यानी कि आप जब धूप में जाएंगे तो आप डिस्प्ले आसानी से देख पाएंगे। तो काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स दोनों में दे रखे हुए हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके प्रोसेसर की। तो आपको प्रोसेसर भी लगभग एक ही जैसा देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे चिपसेट हीलियो जी नाइन्टी फाइव दोनों में देखने को मिल रही है, जो कि मीडियाटेक का प्रोसेसर होता है। बाकी इसमें अच्छाई ये है Realme 7 में कि आपको आठ नैनोमीटर का प्रोसेसर दिया हुआ है, यानी कि जितना कम नैनोमीटर होता है उतना प्रोसेसर पावरफुल होता है। तो Realme 7 का प्रोसेसर बहुत पावरफुल है। बाकी दोनों में ऑक्टा कोर मिल जाएगा, गीगा हर्ट्ज टू पॉइंट जीरो फाइव मिल जाएंगे और जी पी यू आपको A R M Mali G seventy two M C four आपको दोनों में देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके सॉफ्टवेयर की। तो आपको दोनों में ही Realme की तरफ से Realme you आई आपको बेस्ड ऑन एंड्रॉइड टेन मिल जाएगा। बाकी आपको सिक्योरिटी और सॉफ्टवेयर अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कुछ और फीचर्स की जो कि इंपॉर्टेंट होते हैं आपको। जैसे फिंगरप्रिंट सेंसर आपको दोनों में साइड माउंटेड मिल जाएगा, यानी कि पावर बटन के ऊपर। बाकी three point five M M audio jack मिल जाएगी, बहुत अच्छी बात है। ब्लूटूथ का वर्जन एकदम लेटेस्ट है, फाइव पॉइंट जीरो है। एन एफ सी आपको नहीं मिलने वाली है। सिम ट्रे हाइब्रिड नहीं है, यानी कि आप dual SIM plus memory card आप एक साथ यूज़ कर पाएंगे। और साथ ही साथ आप मेमोरी कार्ड के द्वारा दो सौ छप्पन जी बी तक की इंटरनल एक्सटेंड भी कर पाएंगे। बाकी इसमें आपको कॉल रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन दे रखा हुआ है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इन दोनों की डिफरेंस की। तो, तो दोस्तों ये ये एक तरह का कंक्लूजन है। तो यानी कि यहाँ पे आपको Realme 7 में आपको सिर्फ 30 वाट का चार्जर मिलता है और Narzo में आपको 65 वाट का चार्जर मिल रहा है, तो Narzo इसमें जीत जाता है। बाकी अगर Realme 7 की बात करें तो आपको इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल रही है, वही जगह Narzo में आपको सिर्फ पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी मिल रही है, तो इसमें Realme 7 आगे निकल रहा है। बाकी अगर बात करें तो इसमें आपको Realme 7 में आपको सोनी सेंसर पीछे वाले कैमरे और आगे वाले कैमरे में दोनों में देखने को मिल रहा है। वही जगह आपको इसमें Narzo में आपको सिर्फ आगे वाले कैमरे में सिर्फ सोनी का सेंसर देखने को मिल रहा है। तो ये हो गया दोस्तों इसका कंप्लीट रिव्यू। आपको इस रिव्यू को देखने के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि आपके लिए कौन सा फ़ोन बेस्ट रहने वाला है। दोनों के प्राइस रेट एकदम सेम टू सेम है। तो दोस्तों ये हो गया इसका पूरा Detail Review. तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को Subscribe कर दिए और ये वीडियो शेयर कर दिए अपने दोस्तों के साथ। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में।